अस्सलाम वालेकुम everyone, how are you all? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। I am here with another lecture that is lecture number 67 for class 10th, जिसमें हम लोग यूनिट नंबर 12 यानी कि हाइड्रोकार्बन्स के बारे में स्टडी कर रहे हैं। तो इसके अंदर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं अल्केन्स, अल्कीन्स और अल्काइंस के बारे में काफ़ी डिटेल में। हमने तमाम ग्रुप्स की जनरल प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कस किया था। हमने इनके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स, इनके फर्स्ट फ्यू मेंबर्स के मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स, स्ट्रक्चरल फार्मूलाज, उसके अलावा हम लोगों ने इनके डॉट एंड क्रॉस फार्मूलाज को देखा, कंडेंस्ड फार्मूलाज को देखा, मॉलिक्यूलर फार्मूलाज को देखा। उसके अलावा हम लोगों ने देखा कि इनके अक्रेंस क्या है, यानी कि कहाँ कहाँ पे ये कुदरती तौर पे अल्केन्स, अल्कीन्स और अल्काइंस पाए जाते हैं। अगर आपने इनको प्रिपेयर करना है लैब्स में, कमर्शियल स्केल पे, इंडस्ट्रियल स्केल पे या मिनी लेवल पे, तो आप किस किस मेथड से, जनरली हमने मेथड्स डिस्कस किए हैं टू टू फॉर ईच ग्रुप। उसके अलावा हम लोगों ने हर ग्रुप की फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ को सेपरेटली स्टडी किया है और उसके अलावा हम लोगों ने हर ग्रुप के केमिकल प्रॉपर्टीज़ को स्टडी किया है और उसके यूजेस को स्टडी किया है। आज जो हमारा लेक्चर है वो लास्ट टॉपिक है इसका, जो एल्काइंस का है, जिसमें हम लोग इसकी फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़, केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में स्टडी कर चुके हैं। और अब जो हम बात कर रहे हैं वो हम बात कर रहे हैं about the uses of acetylene, यानी कि एसिटाइलिन जो है, जो अल्काइंस हैं, इसका जो मेंबर्स हैं ये कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल होते हैं। तो एसिटाइलिन जो है इनको इस्तेमाल किया जाता है टू प्रोड्यूस ऑक्सी एसिटाइलिन। अब इसके क्या यूजेस हैं? ऑक्सी एसिटाइलिन को इस्तेमाल किया जाता है, इसको बनाया किस तरह जाता है? ऑक्सीजन के साथ मिला के। एसिटाइलिन जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो it will form oxy acetylene. ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, यानी कि एसिटाइलिन जब ऑक्सीजन के साथ मिल के ऑक्सी एसिटाइलिन बनाता है तो ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, बहुत ज़्यादा हीट इसमें रिलीज़ होती है। एक्सोथर्मिक का मतलब है हीट का रिलीज़ होना, तो वो जो हीट रिलीज़ होती है with the with this reaction, इसको उस हीट को इस्तेमाल किया जाता है वेल्डिंग पर्पजेज़ के लिए, यानी कि जब वेल्डिंग होती है तो उसमें इस रिएक्शन, इसकी फॉर्मेशन के लिए जो हीट यूज़ हुई, निकली है, एग्जिट हुई है, वो इस्तेमाल होती है। उसके अलावा एसिटाइलिन को मुख्तलिफ डिफरेंट केमिकल्स बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। कौन कौन से केमिकल्स हो सकते हैं जिसमें अल्कोहल्स हैं, उनको भी एसिटाइलिन्स की मदद से बनाया जा सकता है। एसिड्स को हम लोग बना सकते हैं एसिटाइलिन का इस्तेमाल करते हुए। उसके अलावा हम लोग एसिटल्डिहाइड्स को बना सकते हैं एसिटाइलिन का इस्तेमाल करते हुए। उसके अलावा एसिटाइलिन को हम लोग अगर अपने फूड में देखें तो फ्रूट्स को राइपन करने के लिए, यानी फ्रूट्स को जल्दी पकाने के लिए भी हम लोग एसिटाइलिन गैस का इस्तेमाल करते हैं।
ये आपके लिए एक एमसीक्यूज़ के तौर पे या ऑब्जेक्टिव लेवल टाइप पे आ सकता है, आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी गैस है या कौन से केमिकल्स हैं जिनको हम लोग फ्रूट्स की राइपनिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें एसिटाइलिन का भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। उसके अलावा पॉलीमर प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए भी एसिटाइलिन का इस्तेमाल किया जा सकता है। पॉलीमर प्रोडक्ट्स क्या होते हैं? जिसमें कोई प्रोडक्ट बना है विद द कॉम्बिनेशन, जिसमें जो उसकी जो यूनिट्स हैं वो जैसे एसिटाइलिन है उसके डिफरेंट यूनिट्स एक दूसरे के साथ कंबाइन करके बहुत बड़ा एक प्रोडक्ट बना दें, that is called as a polymer. Poly means many और mer means parts, different many parts एक दूसरे के साथ कंबाइन होकर पॉलीमर बनाते हैं। पॉलीमर्स कौन कौन से हो सकते हैं? पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीविनाइल एसीटेट और सिंथेटिक रबर जैसे कि नियोप्रीन है। ये तमाम पॉलीमर पॉलीमेरिक कंपाउंड्स हैं, यानी कि लार्ज कंपाउंड्स हैं जो डिफरेंट यूनिट्स से मिलके बने होते हैं और वो हम लोग एसिटाइलिन की मदद से बना सकते हैं। इसके अलावा एसिटाइलिन को हम लोग पॉलीमराइज कर सकते हैं, यानी कि आपस में जोड़ के एसिटाइलिन को हम लोग बेंजीन बना सकते हैं, जो ये एक रॉ मटेरियल के तौर पे यूज़ होती है for the variety of different organic compounds. Benzene खुद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बेंजीन को बनाने के लिए हम लोग एसिटाइलिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थे चंद यूजेस एसिटाइलिन के, जो उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ आई हो। उसके बाद आपके पास है पेज नंबर 94 पे इंपॉर्टेंट टेबल्स हैं, जिसमें पहला टॉपिक है हाइड्रोकार्बन्स एज फ्यूल, यानी हाइड्रोकार्बन्स को अब हम लोग ओवरऑल देख रहे हैं, अब हम लोग उनके ग्रुपिंग नहीं कर रहे हैं, उसमें अल्केन्स, अल्कीन्स, अल्काइंस को नहीं देख रहे हैं, अब हम लोग इनको यूजेस देख रहे हैं कि हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो ओवरऑल फ्यूल्स के तौर पे किस तरह से इस्तेमाल होते हैं, क्यों ये फ्यूल के तौर पे जो है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं फ्यूल्स के, जैसे कि जो हम लोग यूज़ करते हैं अपनी डेली लाइफ में, जिसमें कोल है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैस है, ये तमाम के तमाम जो फ्यूल्स हैं इन्हें हम लोग फॉसिल फ्यूल्स भी कहते हैं। ये हाइड्रोकार्बन्स इन नेचर हैं, यानी कि मुख्तलिफ हाइड्रोकार्बन से मिल के ये फ्यूल्स बनते हैं। ये फ्यूल्स होते क्या हैं? ये असल में ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं that are formed from the dead bodies of the plants and animals that have been dead thousands of years ago, और वो बरीड थे under the surface of the earth under high pressure and high temperature. तो वहाँ पे ये जो डेड बॉडीज़ थी, क्योंकि जो जानदारों के जो जिस्म हैं, जो ऑर्गेनिज्म की बॉडीज़ हैं, वो मोस्टली ऑर्गेनिक कंपाउंड से बनी है, जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन वगैरह प्रेजेंट होते हैं। तो जब वो बरीड थे तो ये कन्वर्ट हो गई because of the high pressure and high temperature into fuels, और ये जो फ्यूल्स हैं वो आज हमारे यूज़ में हैं और ये हाइड्रोकार्बन्स बेसिकली हैं नेचर में।
तो जब हम हाइड्रोकार्बन्स को बर्न करते हैं एयर में, यानी कि हवा में, यानी कि ऑक्सीजन की मौजूदगी में, तो उस रिएक्शन को हम लोग कहते हैं कि ये कंबशन हो रही है, यानी कि जब हाइड्रोकार्बन्स की बर्निंग होती है इन एयर, तो that process is called as combustion. ये जो कंबशन का रिएक्शन है जिसमें हम लोग जलाते हैं हाइड्रोकार्बन्स को एयर की मौजूदगी में, ये जो रिएक्शन है ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, यानी कि a lot and lot of heat is produced in this reaction. Basically आप इसको कह सकते हैं, इसका बेसिक रिएक्शन क्या हो सकता है कि जैसे मीथेन है, that is a hydrocarbon methane, ठीक है, ये अल्केन है। जब आप इसको ऑक्सीजन की मौजूदगी में बर्न करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन जो है वो ऑक्सीजन के साथ मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड और उसके अलावा वाटर के मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस होते हैं और साथ में large amount of heat produce होती है। तो this is an exothermic reaction. और ये जो हीट है इसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं हमारी डेली रिक्वायरमेंट्स ऑफ एनर्जी को पूरा करने के लिए, फुलफ़िल करने के लिए। कहाँ कहाँ पे ये एनर्जी का इस्तेमाल हो सकता है जो हमें इस कंबशन के रिएक्शन से मिली है, वो हो सकती है घरों में, ट्रांसपोर्टेशन में और उसके अलावा इंडस्ट्रीज़ में जो है इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये भी बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आपसे पूछा जा सकता है कंबशन क्या है, कंबशन का रिएक्शन आपसे पूछा जा सकता है, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि हाइड्रोकार्बन्स का क्या रोल है एज अ फ्यूल। ये थी इसकी फर्स्ट इंपॉर्टेंस। अब सेकंड हम लोग इंपॉर्टेंस देख लेते हैं जिसमें हम लोग इसके दूसरे रोल्स देखेंगे हाइड्रोकार्बन्स के। पहला रोल जो हमने देखा that was about the fuels. अब हम लोग देखते हैं कि as a feedstock in industry, यानी कि इंडस्ट्रियल लेवल पे ये जो हाइड्रोकार्बन्स हैं ये क्यों बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो इसमें जो फर्स्ट वाला है कि हाइड्रोकार्बन्स जो हैं ना ही बहुत, जैसे कि अभी आपने पढ़ा कि ये फ्यूल्स के तौर पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ये ऑटोमोबाइल्स में, इंडस्ट्रीज़ में, घरों में रॉ मटेरियल्स के तौर पे भी इस्तेमाल हो सकते हैं, फ्यूल्स के तौर पे इस्तेमाल हो सकते हैं। तो अब जब हम लोग पढ़ रहे हैं इंडस्ट्रियल लेवल पे किस तरह से इनकी इंपॉर्टेंस है, क्या इनकी इंपॉर्टेंस है, किस तरह से ये यूज़ होते हैं, तो सबसे पहले हम लोग डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ को देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि पेट्रोकेमिकल जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं वहाँ पे जो ये हाइड्रोकार्बन्स हैं ये किस तरह से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जो हम लोग हाइड्रोकार्बन्स को इस्तेमाल करते हुए बना सकते हैं, उन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को हम लोग कहते हैं कि पेट्रोकेमिकल्स वो कहलाएंगे। यानी कि पेट्रोकेमिकल्स क्या हैं, वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो हमने हाइड्रोकार्बन्स को यूज़ करते हुए बनाए थे। हाइड्रोकार्बन्स कौन कौन से हो सकते हैं, यानी कि पेट्रोलियम है, नेचुरल गैस है, उनको जब हम इस्तेमाल करके कुछ नए केमिकल्स बनाते हैं, डिफरेंट केमिकल्स बनाते हैं, वो पेट्रोकेमिकल्स कहलाते हैं। तो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री क्या है? यानी कि ऐसी इंडस्ट्रीज़ जो इंडस्ट्रियल लेवल पे, यानी कि लार्ज स्केल पे हाइड्रोकार्बन्स को, यानी फॉसिल फ्यूल्स को, जिसमें कोल है, जिसमें नेचुरल गैस है, पेट्रोलियम है, इनको यूज़ करते हुए डिफरेंट केमिकल्स बनाएं तो वो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ हैं। अब कौन कौन से केमिकल्स हो सकते हैं जो उस बहुत सारे हैं, बहुत ज़्यादा वैरायटी है, हम उनमें से चंद एक इंपॉर्टेंट का नाम लेंगे, इंपॉर्टेंट पेट्रोकेमिकल्स का, जिसमें आ जाते हैं मिथाइल अल्कोहल है, यानी जो मीथेन से अल्कोहल बनती है, इथाइल अल्कोहल है, यानी ईथेन से जो अल्कोहल बनती है। उसके अलावा हमारे पास है formic acid, chloroform, carbon tetrachloride, ethylene, butadiene, benzene, toluene. ये इंपॉर्टेंट पेट्रोकेमिकल्स हैं जो हम लोग इंडस्ट्रियल लेवल पे हाइड्रोकार्बन्स का इस्तेमाल करते हुए इनको बना सकते हैं। ये थी first importance in the industries. कौन सी इंडस्ट्रीज़ थी? Petrochemical industries. Second point number पे हम लोग देख लेते हैं कि अगर प्लास्टिक इंडस्ट्रीज़ में क्या रोल है हाइड्रोकार्बन्स का, प्लास्टिक इंडस्ट्री में किस तरह से ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो large variety of synthetic polymers को प्रोड्यूस करने के लिए भी हाइड्रोकार्बन्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एज रॉ मटेरियल, यानी कि स्टार्टिंग मटेरियल्स जो हैं यहाँ पे प्लास्टिक इंडस्ट्री में हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो स्टार्टिंग मटेरियल्स हैं, रॉ मटेरियल्स हैं, और इनको यूज़ करते हुए हम लोग बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ वैरायटी बना सकते हैं सिंथेटिक पॉलीमर्स की, जिनको हम लोग प्लास्टिक्स का नाम भी देते हैं, और इनमें कौन कौन से हैं जिनको हम लोग पॉलिएस्टर्स का नाम भी देते हैं। इनको हम लोग जब ये सॉफ्ट होते हैं, जब ये प्रिपरेशन इनकी हो रही होती है तो ये सॉफ्ट फॉर्म में है, यानी कि अभी सेमी लिक्विड फॉर्म में है, सेमी सॉलिड फॉर्म में है, तो उस वक्त वो बहुत सॉफ्ट होते हैं, तो उसको हम लोग किसी भी तरह की शेप दे सकते हैं। और जब ये हार्डन हो जाते हैं ऑन कूलिंग डाउन, जब ये सख्त हो जाते हैं तो हम इनसे ड्यूरेबल आर्टिकल्स बना सकते हैं जो हमारी कॉमन लाइफ में इस्तेमाल होती है। हमारी कॉमन लाइफ में आजकल हर जो चीज़ है उसमें 90% जो हमारी कॉमन लाइफ है उसमें प्लास्टिक जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, और वो प्लास्टिक जो इंडस्ट्री है जो ये सारा प्लास्टिक बनाती है उसके लिए हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो रॉ मटेरियल्स के तौर पे एक्ट करते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। मुख्तलिफ हो सकते हैं, जैसे क्रॉकरी आइटम्स हो गए जिसमें कप्स हैं, ग्लास, जग्स, प्लेट्स, स्पून्स, ये सारी आइटम्स ये प्लास्टिक की अगर बनती हैं तो इसमें हाइड्रोकार्बन्स यूज़ होते हैं। उसके अलावा फर्नीचर के आइटम्स हैं जिसमें चेयर, टेबल, स्टूल वगैरह है, ऑटोमोबाइल के पार्ट्स हैं, इलेक्ट्रिक और सीवेज सिस्टम हैं, और बहुत सारे दूसरी हाउस होल्ड आइटम्स हैं। यानी कि हमारी ज़िंदगी के जो 90% आइटम्स हैं, 90% आर्टिकल्स हैं वो प्लास्टिक से बने होते हैं, और इन प्लास्टिक को बनाने के लिए हाइड्रोकार्बन्स का जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है।
उसके अलावा जो थर्ड इंडस्ट्री है जहाँ पे ये हाइड्रोकार्बन्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं that is the rubber industry यानी कि जो सिंथेटिक रबर होता है, जो आर्टिफिशियली तौर पे बनाया जाता है, उसको प्रिपेयर करने के लिए भी हाइड्रोकार्बन्स जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे कि एसिटाइलिन है, इसको यूज़ किया जाता है प्रिपेयर करने के लिए ब्यूटाडाइन रबर और उसको बना ब्यूटाडाइन रबर को फिर हम लोग बनाते हैं डिफरेंट शेप्स में, जैसे कि फुटवेयर यानी कि शूज़ वगैरह, चप्पल वगैरह बनाने के लिए, टायर्स बनाने के लिए, टॉयज़ बनाने के लिए हम उस ब्यूटाडाइन रबर को इस्तेमाल करते हैं, जो कि एसिटाइलिन से बना है। सिमिलरली अगर आपको एक गुड क्वालिटी रबर नियोप्रीन चाहिए तो उसके लिए आप लोग क्लोरोप्रीन को यूज़ करते हैं नियोप्रीन को बनाने के लिए। और ये क्लोरोप्रीन जो है, ये भी एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड कह ले प्रोडक्ट है हाइड्रोकार्बन्स का, जो कि हाइड्रोकार्बन से बनी होती है। उसके अलावा नेक्स्ट जो आपके पास इंडस्ट्री है that is very important for the for this जो हाइड्रोकार्बन्स को यूज़ करती है that is synthetic fibre industry यानी कि सिंथेसाइज किया जाता है, बनाया जाता है फाइबर को। तो उस फाइबर को सिंथेसाइज करने के लिए, बनाने के लिए भी हाइड्रोकार्बन्स जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कौन कौन से फाइबर्स हो सकते हैं? नायलॉन, रेयॉन, पॉलीएस्टर्स, ये तमाम फाइबर्स जो हैं ये सिंथेटिक फाइबर्स हैं जिनको हम अपनी इंडस्ट्रीज़ में, अपनी लैब्स में प्रिपेयर करते हैं और उसमें भी हाइड्रोकार्बन्स का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये जो फाइबर्स हैं इनकी बेटर क्वालिटीज़ भी हैं as compare to other fibres, क्योंकि इनकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा अच्छी है, इनकी इलास्टिसिटी अच्छी है, ये जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। सो, वो कपड़े जो इन सिंथेटिक फाइबर के होते हैं वो लॉन्गर लास्टिंग होते हैं as compare to other natural fibres, because जो नेचुरल फाइबर्स हैं वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं, जबकि जो सिंथेटिक फाइबर्स हैं जो हम लोगों ने हाइड्रोकार्बन्स की मदद से बनाए हैं वो लॉन्ग टर्म यूजेज के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं। उसके अलावा जो फिफ्थ पॉइंट है, जो फिफ्थ इंडस्ट्री है, that is about the synthetic detergents, यानी कि जब डिटर्जेंट्स को बनाते हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है हाइड्रोकार्बन्स का। स्पेसिफिकली लॉन्ग चेन जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं जो हमें पेट्रोलियम से मिलते हैं उनको हम लोग इस्तेमाल करते हैं सिंथेटिक डिटर्जेंट और वॉशिंग पाउडर्स को बनाने के लिए। ये जो डिटर्जेंट्स हैं ये सोडियम सॉल्ट्स होते हैं अल्काइल हाइड्रोजन सल्फेट के, और इन डिटर्जेंट्स की बेटर और स्ट्रॉन्गर क्लीनिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं as compare to that of soaps जो बाकी के दूसरे प्रोडक्ट से बनते हैं। इसके अलावा ये हार्ड वाटर में जहाँ पे आम तौर पे सोप्स जो हैं वो झाग नहीं बनाते हैं, तो ये सिंथेटिक डिटर्जेंट्स जो हैं उस पानी, यानी जिसे हम खारा पानी भी कहते हैं, उस पानी में भी ये अच्छे तरीके से प्रिपेयर करते हैं, झाग बनाते हैं। इनकी क्लीनिंग प्रॉपर्टीज़ उस तरह के पानी में भी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। तो ये था हमारा आज का lecture about the importance of hydrocarbons. उम्मीद है आपको यहाँ तक मेरा लेक्चर समझ आया हो। अगर यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I am here to help you out. और इसके बाद अल्लाह हाफिज़।